क्वेश्चन को देखिए, कह रहा है कि the sum of the radius and base, radius of base and height of a solid right circular cylinder is 37। ठीक है भाई, तो ये एक राइट सर्कुलर सिलेंडर है आपका, ठीक, ये इस तरीके से। ओके, अब सुनिए ध्यान से, इसका जो रेडियस है मान लिया मैंने आर है और हाइट कितना है एच है, तो इसने बोला सम करना है किसका, रेडियस ऑफ द base का एंड हाइट का, मतलब रेडियस का सम करो हाइट के साथ, तो रेडियस और प्लस हाइट दोनों का सम किया, और ये सम किसके इक्वल है पढ़ लीजिए, sum of the radius of the base and height of a right circular cylinder 37, तो ये 37 के इक्वल है। कह रहा है if the total surface area of the cylinder is this, है ना, ध्यान से सुन लेना मेरी बात, total surface area of the cylinder का फॉर्मूला क्या होता है, 2 pi r in the bracket r plus h. अगर भूल गए हो तो ध्यान से चेक करो, टोटल surface area cylinder का क्या होता है, ये कोई सिलेंडर है मान लो, तो इसका टोटल surface area क्या होता है बताओ, curve surface area 2 pi r h और प्लस ये वाला base पाई आर स्क्वायर और ये वाला base पाई आर स्क्वायर, याद है। सो 2 पाई आर एच तो हो गया क्या, कर्व surface area, और इसका टॉप वाला एरिया भी ले लेंगे पाई आर स्क्वायर सर्कुलर, और ये वाला base वाला भी ले लेंगे पाई आर स्क्वायर, तो pi r square plus pi r square कितना हो जाएगा, 2 पाई आर स्क्वायर। तो कर्व surface area में 2 पाई आर स्क्वायर ऐड कर देंगे, और इसमें से हम कॉमन ले लेते थे क्या, 2 पाई आर, तो ब्रैकेट में क्या बचता था एच और प्लस 2 पाई आर चला गया तो आर, ये लो, यही होता है इसका टोटल surface area. ठीक, तो इसने हमको टोटल surface area दिया हुआ है, कितना दिया है 1628। Find the volume of the cylinder, cylinder का वॉल्यूम निकालना है। अब ध्यान दें बच्चे, ध्यान से मेरी बात सुनना, टीएस से कितना दिया उसने आपको 1628, तो 1628। ओके, अब ध्यान दो, तो टीएसए की जगह इसका फॉर्मूला रख सकते हो ये वाला आप, कितना है 2 पाई आर ब्रैकेट में h plus r is equals to 1628, सही है। अब ध्यान दीजिएगा, एक बात बताइए, आपको साफ साफ दिख तो रहा है आर प्लस एच की जगह आप कितना रख सकते हो 37, सही है। तो ये वाला जो आर प्लस एच दिख रहा है इसकी जगह 37 रखोगे तो क्या हो जाएगा 2 पाई आर और इंटू में एच प्लस आर, तो एच प्लस आर की जगह आपने कितना रखा 37 इज इक्वल्स टू 1628, सही है। अब यहाँ से एक अननोन आपको दिखाई पड़ रहा है आर, आर की वैल्यू आप निकाल सकते हो कैसे, आर इज इक्वल्स टू 1628। अब ध्यान देना बच्चे, आर में 2 पाई मल्टीप्लाई था डिवाइड में आ जाएगा, 37 मल्टीप्लाई था डिवाइड में आ जाएगा, लो ठीक, सॉल्व करेंगे हम तो यहाँ से आएगा 1628। एक काम करो 2 से तो पहले ही काट दो, है ना, थोड़ा छोटा हो जाएगा। टू वन ज़ा टू, टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू वन ज़ा टू, टू फोर ज़ा, ठीक। तो ये हो गया आपका कितना 814 और डिवाइडेड बाय पाई की वैल्यू रखोगे कितनी 22/7 इंटू में 37। नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, R is equals to, देखो ये वाला सेवन जाएगा ऊपर मल्टीप्लाई करेगा, ठीक, तो सेवन इंटू एटीन हंड्रेड फोर्टीन और डिवाइडेड बाय कितना हो जाएगा, twenty two into thirty seven. Okay, अब क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। देखो बच्चों ध्यान से, मेरे ख्याल से तो ये इलेवन से जाएगा, इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू और एट हंड्रेड फोर्टीन को इलेवन से डिवाइड करोगे, इलेवन सेवन ज़ा सेवेंटी सेवन और इलेवन फोर ज़ा फोर्टी फोर, ठीक। अब क्या होगा, यहाँ से टू से जाएगा, टू वन ज़ा टू थ्री ज़ा टू सेवन ज़ा, है ना, थर्टी सेवन से थर्टी सेवन गया, बचा आपके पास चुपचाप सेवन, ये लो रेडियस आ गया, ठीक। अब जैसे ही आपका रेडियस आ गया बच्चों कितना, सेवन, आपका रेडियस आ चुका है कितना, सेवन सेंटीमीटर। अब हम क्या करेंगे, ये जो रेडियस की वैल्यू है बच्चों इस इक्वेशन में पुट कर दो, आर की जगह क्या पुट करोगे, सेवन और plus H is equals to thirty seven, तो एच कितना आ जाएगा, सेवन जाके माइनस करेगा, थर्टी सेवन माइनस सेवन कितना होता है, थर्टी, तो हाइट कितना आ जाएगा आपका, थर्टी सेंटीमीटर। तो रेडियस भी पता चल गया, हाइट भी पता चल गया, अब इसका वॉल्यूम आप निकाल सकते हो, किसका, सिलेंडर का। तो यहाँ से वॉल्यूम ऑफ द cylinder हो जाएगा पाई आर स्क्वायर एच, पाई कितना है ट्वेंटी टू बाय सेवन और इंटू में आर का स्क्वायर, ध्यान देंगे बच्चे, आर कितना है सेवन, सेवन का स्क्वायर कितना होता है फोर्टी नाइन और इंटू में एच, एच कितना है थ्री जीरो थर्टी, सेवन वन जा सेवन सेवन जा, ओके। अब ध्यान दो, सेवन टू द फोर्टीन, वन जाएगा सेवन फोर्टीन, वन फिफ्टी फोर और इंटू थर्टी, अब सॉल्व कर लो, वन फिफ्टी फोर इंटू थ्री करके एक जीरो लगा दो, क्या दिक्कत है, कर सकते हो, ये सब तो बच्चों वाला खेल है भाई। इंटू थ्री है ना, कितना आ जाएगा पंद्रह सौ तिरालीस सेंटीमीटर क्यूब। वॉल्यूम है, थोड़ा यूनिट का ध्यान रखिएगा, ठीक है स्टूडेंट्स, ओके। तो इस तरीके से, अच्छा चार हज़ार छः सौ बीस आ रहा है, कुछ गलती हो गई होगी, कैलकुलेटर से किया उसके बावजूद भी, वाह भाई कितना था वन फिफ्टी फोर इंटू थ्री, हाँ चार हज़ार छः सौ बीस आएगा, सही बात है, सेंटीमीटर क्यूब, करेक्ट।
सर चार हज़ार छः सौ बीस है।
तो इसको आप लोग बना लीजिए बच्चों, करेक्ट।